आलू पराठा तो आप बहुत बार बना चुके होंगे, आप एक बार आलू के कुलचे बनाकर ट्राई करिएगा, वो भी गेहूं के आटे से बिना तंदूर के तवे पे बनाएंगे, बहुत ही आसान तरीके से। मुश्किल से पाँच मिनट लगता है बनाने में। इसे बनाने में बहुत ही आसान और कुछ अलग भी हो जाता है, आलू के पराठे से बिल्कुल हटके है ये। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी। तो ना खाने वाले भी आलू के पराठे बार-बार मांग मांग के खाएंगे और आप हर बार यही बनाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। इसके लिए मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। तो ये मैंने मैदा से नहीं बनाया है, एकदम हेल्दी रखा है मैंने इसको। तो मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। किसी भी बर्तन से आप नाप लें, आप चाहें तो आधा मैदा आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, लेकिन जब हमें घर में ही खाना है तो फिर बार-बार मैदा का इस्तेमाल क्यों किया जाए, गेहूं के आटे से बनाएं। और इसमें मैंने आधा कप दही डाल दिया है। तो ये रेगुलर दही है, ना ज़्यादा खट्टा है और ना ही मीठा है। और इसमें मैंने आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाला है और एक चम्मच से थोड़ा कम मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया है। एक चम्मच चीनी डाल देंगे और आधा चम्मच हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। अब इसका हमें डो लगाना है, तो पहले आप पानी ना डालें और पानी आप इसके लिए थोड़ा सा गर्म कर लें, यानी कि हल्का सा गुनगुना कर लें। करीब दो चम्मच मैंने इसमें तेल डाल दिया है, रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो बटर भी ऐड कर सकते हैं, मेल्ट करके तब ऐड करें। दही डाला था इसलिए पहले हमने इसको मिक्स कर लिया है अच्छे से। जितनी पानी की ज़रूरत होगी हम उस हिसाब से पानी डालेंगे। मैंने पानी गुनगुना कर लिया है, तो पानी पहले हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे और पानी गुनगुना ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस तरह से आप बनाकर देखिएगा, आप रख कर भी खाएंगे ना कुलचे तो काफ़ी टाइम तक सॉफ्ट रहते हैं, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। और इसका जो आटा लगता है वो सॉफ्ट लगेगा, हार्ड डो नहीं होता है। जिस तरह से हम रोटी का लगाते हैं ना वैसा नहीं होता, उससे सॉफ्ट होता है आटा। तो इसे बहुत ज़्यादा गूंदने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा गूंद कर और आप इसे रख देंगे। तो मैंने थोड़ा सा गूंद कर इसको इकट्ठा कर कर एक जगह पर और थोड़ा सा तेल लगाकर इसको मैंने रख दिया था साइड में। तो ये चिपकेगा ज़रूर, हाथों से, उंगलियों से ज़रूर चिपकता है, क्योंकि हमने इसे सोडा वगैरह डाला है और सॉफ्ट डो है इसलिए ये चिपकता है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस अब इसे लगा कर रख देंगे तेल और इसे कवर करके आप एक घंटे के लिए रेस्ट पे रख दें, जिससे जो वो चीनी है चीनी भी मेल्ट हो जाएगी और सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो एक घंटे के बाद हमने इसे देख लिया है और इसे अब हम लगा लेंगे दोबारा से डो को। आप कुलचे जब भी बनाएं आप दही ज़रूर डालें इसमें, क्योंकि अगर आप सोडा डाल देंगे और दही नहीं डालेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, सॉफ्ट नहीं बनेंगे। दही डालने से ही आपका जो सोडा है वो एक्टिवेट होगा और एकदम सॉफ्ट कुलचे बनकर तैयार होंगे। तो ये दोबारा हमने थोड़ा सा आटे को गूंद लिया है। और देखिए अब अच्छे से सॉफ्ट हो गया है एकदम आटा। और इस पर हम तेल लगा दें या फिर इसको ऐसे ही रख दें। अब ये हमने आलू को बॉईल करके रखा था। जब आलू के कुलचे बनाने वाले हैं तो आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे। करीब चार पाँच आलू थे, उसमें मैंने एक मुट्ठी हरा धनिया धोकर काट लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट कर रख लिया है। ऊपर से हम थोड़ा सा चाट मसाला डाल दें आप या फिर अमचूर डाल दें। मैंने अमचूर डाला है आधा चम्मच। एक चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच हम नमक डाल देंगे। तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो चटनी को भी फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब जो ये स्टफिंग है इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। आलू नए वाले हैं इसलिए ये नया आलू जो होता है वो अच्छा रहता है। आलू के पराठे बनाएं या फिर आप कुलचे बनाएं उसके लिए चिपका चिपका नहीं होता है ये आलू मतलब। तो इसको हमने बॉईल करने के बाद में ग्रेट किया था, तो आप भी ग्रेटर से ग्रेट कर लें पोटैटो को। तो आलू में ना गांठ नहीं होनी चाहिए। अब इस तरह से हम इसके बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। फिर क्या होगा, कुलचे बनाने में बहुत ही आसानी रहेगी। अब बिना फटे बिना टूटे आपके कुलचे बनेंगे। एकदम हाथ से मैंने इसको बनाया है। आप एक ये तरीका देखिएगा, बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का। तो ये हमने आटे में से एक लोई ले ली है। तो जितना हम रोटी के लिए आटा लेते हैं ना, उससे ज़्यादा लेना है, यानी कि करीब दो रोटी से थोड़ा सा कम आटा हो। और इस तरह से आप इसको हाथ से खींचें। बीच में हमें जगह बनानी है, बीच में पतला नहीं रहना चाहिए, बीच में भी थोड़ा मोटा ही रखें आप। पूरा इवनली इसको हाथ से आप इस तरह से स्प्रेड कर दें। और जो हमने पोटैटो बॉल्स बनाया है उसको बीच में रखकर इस तरह से हम इसको कवर करते हुए लाएंगे। तो ये देखिए आराम से खिंच रहा है आटा। तो इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे और इसको हाथ हाथ से आप इस तरह से हल्का सा प्रेस कर दें। चकला बेलन ले लेंगे, चाहे तो आप ऑयल लगा दें या फिर पानी हाथ पे लगा के और इस तरह से उंगलियों से आप प्रेस करेंगे ना तो वो इजीली फैलता है। कुछ नहीं करना है आपको, ना ही बेलन की ज़रूरत है। आसानी से आप हाथ से बना सकते हैं। और जहां आपको लग रहा है हल्का सा क्रैक हो रहा है वहां आप आटा लगा दें दोबारा और उसे चिपका दें। थोड़ा सा मैंने कलौंजी और हरा धनिया डाल दिया है, ये ऑप्शनल है, कलौंजी नहीं है आपके पास तो आप इसे स्किप कर दें। आराम से चकले पे से हम हटा लेंगे। जहाँ थोड़ा सा फट रहा हो वहाँ आप गीला आटा लगा दें वापस। और पीछे हमने पानी लगा दिया है। लोहे के तवे पे हम बनाएंगे, आप पानी ज़रूर लगाएं और जिस तरफ आपने पानी लगाया है उस तरफ आप तवे पे डाल दें, जिससे क्या होगा ये कुलचा चिपक जाता है। जहाँ आपको लगे मोटा है तो आप उस पर उंगलियों से फैला दें।
एक मिनट तक इसको सिकने देंगे। तो तवे को मैंने पहले अच्छे से गर्म कर लिया है। जब आपको ऊपर दिखे ना फूल रहा है आपका कुलचा, तब आप इसको तवे को उठाकर गैस का फ्लेम हाई रखें और इस तरह से आप चारों तरफ को घुमाते हुए तवे को और सेकें। तो नीचे से भी अच्छे से सिक जाता है। तवे पहले अच्छे से गर्म करके तभी कुलचा डालें। गैस का फ्लेम फिर लो टू मीडियम रखकर तब सेकें, नहीं तो कुलचा नीचे से जल जाएगा। और ऊपर से इस तरह से उठाकर तवे को और चारों तरफ आंच पे सेकें। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया gehu ke aate ka kulcha बनकर तैयार हुआ है। ऊपर से हम बटर लगा देंगे और इसको इस तरह से आप हटा लें। आप पानी नहीं लगाएंगे ना तो जब आप पलटेंगे तवे को तो वो गिर जाएगा, इसलिए पानी लगाकर ही ये तवे पे चिपकता है। तो सेम इसी तरह से हमने दूसरा भी बना लिया है कुलचा। तो मैंने आटे की लोई बना ली है, फिर उसमें हमने आलू की स्टफिंग रख ली है और इस तरह से हम इसको हल्का सा प्रेस करके उंगलियों से प्रेस करते जाएंगे। चाहे तो पानी लगा लें उंगलियों पे या फिर चकले पे आप थोड़ा सा तेल लगाकर और इस तरह से दबाते हुए इसका कुलचा तैयार कर लें, चाहे तो गोल या फिर लंबा, जैसे आपकी मर्ज़ी हो। जहाँ से फट रहा हो वहाँ आप थोड़ा सा आटा लगा दें या इस तरह से खींच के आप आटे को सही कर दें, चिपका दें। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया कलौंजी लगाकर और फिर इसे उठा लेंगे और नीचे हम थोड़ा पानी लगाकर इसको हम तवे पे डाल देंगे। तो तवे को मैंने मीडियम फ्लेम पर कर दिया था एक कुलचा सेकने के बाद में, और दोबारा हमने दूसरा डाल दिया है। पानी लगाकर तभी आप कुलचे को तवे पे डालें। अगर आपको लग रहा है कहीं से हट रहा है तो आप थोड़ा सा पानी डाल दें तवे पे ताकि वो चिपक जाए। थोड़े से जब बबल्स बनने लगेंगे कुलचे पे तब उठाकर इसको हम सेकना शुरू कर देंगे। तो आप चारों तरफ घुमाते हुए सेकें, नहीं तो एक तरफ से जल जाएगा और एक तरफ से कच्चा रह जाएगा। तो है ना कुलचे बनाना कितना आसान। तो आप मैदा के बिल्कुल ना बनाएं, आप इसी तरह से गेहूं के आटे के बनाएं। बच्चे बड़े सभी के लिए एकदम हेल्दी रेसिपी है और बनाने में देखा आपने कितना आसान है, बहुत ही कम टाइम लगने वाला है। चाहे तो आप लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। तो कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।